और आज की क्लास में हम लोग जो हैं डिसकस करने वाए हैं जिसमें से सीपी एसी के बहुत सारे questions पूछे जाते हैं questions चैप्टर से आते हैं चाहे लास्टर की बात करूं चाहे मतलब लास्टर थे छोटा से पिछले दस साल और इवन इस साल भी अगर आप देखेंगे तो यू विल फाइंड दाट देर आर लाइक अल्मोस्ट सिक्स्टू फोर मावकर questions आर देर फ्रॉम इस चैप्टर से रिलेट करते हैं इसी चैप्टर से आते हैं अगर हम आज की क्लास की बात करें तो आज की क्लास बहुत ज़्यादा इंटरस्टिंग इंपोर्टिंट और यूसफुल होने वाली है आप सब लोगों के लिए टॉपिक का नाम है इंकम डिटर्मिनेशन एंड मल्टिप्लायर यूनिट है हमारी डिटर्मिनेशन ऑफ इंकम एंड इंप्लाइमेंट तो यहां पर अगर इस यूनिट 3 की इस चैप्टर की बात करें we will talk about कि equilibrium जो है कैसे find out किया जाता है students equilibrium, equilibrium of an economy, income level of an economy, determination किया जाता है उसका income का determination, employment का determination या फिर output का determination तो तीनों ही एकी चीज़ हैं तो किसी भी economy का determination कैसे किया जाता है, don't forget students आप इससे पहले कर चुके हैं, micro economics में किसी भी commodity का price determination आप कर चुके हैं, price determination of a commodity, तो it's not a new thing for you, उसके अंदर हम market demand और market supply लेते थे, यहां पर हम aggregate demand और aggregate supply लेते हैं, I hope आप सबको पता है कि aggregate demand का curve कैसे होता है, बिल्कुल ऐसे बनता है, zero से कभी भी नहीं बनता है, and it keeps on increasing with the increase in income, अगर आप देखेंगे aggregate supply का curve कैसे बनता है, तो मैंने आपको बताया हुआ है कि aggregate supply is equal to income which shoots from the origin, making an angle of 45 degree, तो यहां पर आपके पास GDP income available हो गई, यहां पर आप aggregate supply लिख देंगे, यहां पर आप aggregate expenditure जिसको हम aggregate demand भी बूलते हैं, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का, यहां पर GDP यानि की Y, इस तरीके से AD और AS का आप diagram बना सकते हैं, बनाया हुआ है, पिछली classes में समझाया हुआ है, equilibrium निकालना चाहते हैं, then we can find out the equilibrium with the help of two approaches, पहली approach जिसको हम बोलते हैं, AD is equal to AS, और मैं जान बूच कर इधर दुबारा लिख देता हूं कि दूसरी approach होती है, AD is equal to AS, आप सोचेंगे कि यह तो दोनों सेम हो गई, लेकिन difference है, difference हम करेंगे अभी आगे, तो AD और AS, यहां पर तो AD AD कि C plus I is equal to C plus S, यहां पर यह दोनों आपस में बराबर होते हैं, aggregate demand के definition आपको पता है, students, aggregate demand refers to demand for final goods and services by all the sectors of an economy in a given period of time, जबकि aggregate supply, यहां पर planned demand की बात हो रही है, planned supply की बात हो रही है, aggregate supply, so it is the supply of market value of all the final goods, which all the suppliers are intended to supply, are planning to supply in an accounting area in a given period of time, तो यहां पर अगर हम बात करें AD और AS, तो यहां पर थोड़ा सा में इसको elaborate करना चाहूंगा, कि AD का मतलब होता है C plus I, और यह equal होना चाहिए किसके C plus S, आप देखेंगे स्विंट C और C दोनों तरफ हैं, बराबर हैं, तो यहां पर N में हमारे पास बच जाता है, S और I, I और S जिसको हम SI अप्रोच भी कहते हैं, तो यहां पर बेसिकली पहली अप्रोच हमारे पास आती है, AD और AS अप्रोच और दूसरी अप्रोच हमारे पास आती है, Saving and Investment अप्रोच, स्टुडिंट्स यहां तक आपको अगर क्लियर है, सब के सब एक बार बता इकवल होते हैं, दूसरी अप्रोच होती है, हमारे पास S और I, यानि कि Saving Investment अप्रोच, तो यहां पर दो अप्रोच हो गई, दोनों में, अच्छा, जितने बच्चे हैं, आप प्लीज सब के सब जो है, रिप्लाई जरूर कीजिए, बिकास मैं आप सब से एक्सपेक्ट कर आँ, कि आप सब रिप्लाई करें, यहां पर, ओके, यहां पर दो अप्रोच है, हमारे पास, दोनों मैंने बता दी है, aggregate demand का जो है, मैंने आपको कपर बना दिया है, aggregate supply का मैंने जो है, यहां पर कपर बना दिया है, और इसी की help से, हम बाकी की सारी चीज़ें करेंगे, students, इस इससे पहले कि इस टॉपिक को आगे बढ़ाया जाए टेबल मैंने बना दी हैं अजम्शन भी मैंने लिख दी हैं सो डाट जादा टाइम इसमें ना लगे यह दोनों कर्वस आप समझके रखे क्योंकि इन दोनों को जब कि बात करेंगे अजम्शन दे लेते हैं किसी पी चीज़ को स्टार्ट करने से पहले उसकी अजम्शन आपको पता होनी चाहिए और जैसा कि तरुन बार-बार पूछते रहते हैं कि सरको शॉटकट है याद करने का मैं पहले बता देता हूं जी हाँ शॉटकट है टी आई पी स्टिप से करता है और वह वह प्रीमेस समझेट इंडेटर सेटिवरेस टे एम अवही बताया हुएस他प समझ में आगया होगा अफंचे पॉप investment expenditure is autonomous autonomous का मतलब क्या होता है समझ लीजिए students it's not dependent on income no relation with income no relation with income income से relate नहीं होता no relation with income मैंने याद कीजिए no relation with why मैंने आपको बताया था दो तरीके के investment की investment होती है the one the first one is induced investment another one is autonomous induced investment में क्या होता है induced investment keeps on increasing with the increase in income income के साथ साथ increase होती रहती है लेकिन autonomous investment वो investment होती है जिसका income के साथ कोई relation नहीं होता students तीसा point है हमारे पास price level is assumed to be constant यानि कि हम जो economy में price level मानते हैं the price level which is given to us वो हम मानते हैं constant उसको हम लेते हैं constant यानि कि जो price level है वो constant price level change नहीं होगा students इस चीज़ का ध्यान जरूर दीजिए क्योंकि exam में आपसे question पूछा जाता है short run की बात कर रहे है AD और AS की बात कर रहे है एक question आता है जो आपसे पूछा जाता है question में पूछते हैं कि what will happen when aggregate demand exceeds aggregate supply what will happen to the price level price level में क्या होगा when aggregate demand exceeds aggregate supply आपका answer काफी बार गलत होता है यह question आप जो है ध्यान में रखिए what happens to price level when aggregate demand exceeds aggregate supply काफी important question है कोई फरक नहीं पड़ेगा students the thing is that कोई फरक नहीं पड़ेगा price level पर क्योंकि price level assumed to be constant constant होता है कोई फरक नहीं पड़ेगा इस तरीके का question आपको one marker में पूछा जा सकता है mcq में पूछा जा सकता है इस तरीके का question जो है basically आपको three four marker में भी पूछा जा सकता है और मैं ज्यादा तर इस तरीके के होट के question पूछता हूं पेपर में एक आधिक question जरूर देता हूं next point की बात करते हैं equilibrium is determined in short run यहाँ पर short run की बात कर रहे हैं long run की बात नहीं कर रहे हैं इपर फिर से comment box में सब के सब बच्चे जो है yes sir लिखके जरूर बताएं और अगर कहीं पर tip आपको अच्छे लग रही है तो like करके जरूर बताएं कि इस तरीके की tips जो है आपको और चाहिए इसके बाद मैं बात करूँ टेबल मैं यहाँ पर बता चुका हूँ टेबल जो है आपको बनाई हुई है दी हुई है तो टेबल की अगर हम बात करें यह टेबल भी हम लोग एक class लेंगे इसके उपर भी की टेबल कैसे बनाई जाती है किस तरीके से how to make the table how to construct the table so that you will not face any kind of problem in your examination examination में आपको कोई problem ना हो तो students यहाँ पर क्या किया है अब तक वही pattern में follow कर रहा हूं याद कीजिए 100-100 का gap ले लिजिए 0 से जरूर से जरूर स्टार्ट कीजिए 2nd point 80 ले लिजिए और 60-60 से बढ़ा दीजिए गुर्पुनित देख लिजिए अगर सारी चीज़ें as it is है आप saving निकाल लिजिए saving कैसे निकालते है saving निकालते है y में से c less कर दीजिए तो 0-80 तो आप ये दोनों लिख लिजिए बाकी चीज़ें आपको अपने पता लग जाएंगे लेकिन उसके बाद students आपने y लिख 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 प् ऩॉंडर्सटांड स्टूडेंट बडे काम की चीजी है कान खोलके सुनिए और जबर्धस तरीके से बता रहा हूं जबर्दसता है माइनस 80, 100, माइनस 140, माइनस 40, इस तरीके से निकान लेजे, एक जस्ट एक राय है आपसे, एक पॉइंट ऐसा जरूर रखिएगा, जहांपर C और Y दोनों equal हों, so in case आप further किसी calculation के लिए use करना चाहते हैं table, तो आप वो भी कर पाएं MPC, MPS, APC, APS, इनके cases में भी आप बड़े आराम से, वही same to same table use कर सकते हैं, table आपके लिए same होगी, but examination में जब लिखेंगे, तो examiner के लिए वो table नई ही होगी, different ही होगी, don't forget this thing, I, I जो है, अब यहां पर आपका जो है I का point आता है, आगर यहां पर आप देख सकते हैं, equilibrium लिया हुआ है, जहां पर AD और AS, 300-300 बराबर है एक दूसरे के, और SI भी बराबर है, 40-40, now it completely depends on you कि आप कहां पर चाहते है equilibrium, students अगर आप में से कोई 400 पर equilibrium चाहता है, तो यहां पर आप क्या करेंगे I की जगे, यहां पर I की value, क्योंकि constant होती I की value, I autonomous है तो constant रहेगी, तो I की value किसी भी level पर saving के बराबर कर लेजे, कोशिश कीजे saving जब positive हो, तभी आप वही I की value वहां पर लें, sir there is a mistake AD will be less than AS when there is 400 level of income 400 level of income भई मेरे हिसाब से तो यहां पर यही आना चाहिए okay, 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 that could be a situation 360, no problem, ऐसा हो सकता है कोई बात नहीं so यहां पर हम, ऐसा हो सकता है कोई नहीं चीज नहीं है यहां पर तो यहां पर इस तरीकी की चीज हम ले लेंगे बट आगे देखेंगे तो यहां पर AD और यह यहां पर जो AS दोनों में ज़ादा है AS is same to same जो मैंने बताया था वही है, वैसे यह कोई problem नहीं है AD is less than, यहां पर देखिए 400 है जो है AS है so यहां पर अगर मैं बात करूँ तो I आप किसी भी level पर ले लीजी मान लीजी, मैंने 300 पर लिया है 40 था, यहां पर मैंने 40, 40, 40, 40 I ले लिया students अगर आप 400 पर लेना चाहते हैं तो आप यहां पर saving 80 गिवन है आप हर लेवल पर 80 ले लीजीए और 400 पर आपका equilibrium आ जाएगा but it is better to find the equilibrium determine the equilibrium, set the equilibrium strike the equilibrium at a middle value somewhere in the table table की middle में अगर रहता है तो थोड़ा अच्छा लगता है certain ऐसा कुछ नहीं है कि यहां पर ऐसा कुछ problem हो I hope table आपको समझ में आई होगी यहां पर इसके बाद बात करते हैं यहां पर इसके बाद बात करते हैं कि कैसी equilibrium को find out किया जा सकता है इसको equilibrium को find out करने के लिए सबसे पहले आप define कीजिए AD AD क्या होता है So AD होता है students की final goods and services जितने भी all the demand by all the sectors in an economy for the final goods and services that is what we call aggregate demand दो इसके component होते है एक component होता है C और एक component होता है I C जो है income के साथ-साथ बढ़ता है जबकि investment को हमने यहां पर autonomous माना है तो वो नहीं बढ़ेगा इसके बाद हम बात करें AS की AS जो है Y के बराबर होता है जिसका मतलब होता है C plus S यानि की income के दो uses हो सकते है या तो consumption या saving देख लेते हैं AD का कर्व मैं आपको पहले ही समझा चुका हूँ AD इस तरीके से बनता है AS 45 degree line, line of reference जिसको हम बोलते हैं AS is equal to Y इस तरीके से आप प्रेजेंट करते हैं स्टूडेंट्स अगर determination होता है determination of determination of equilibrium determination determination of employment and income employment and income अगर आप इसका determination करना चाहते हैं I just wanna make a diagram here तो diagram हम यहाँ पर बना लेते हैं और diagram आपके exam में इसमें से पूछा जाएगा students तो आप देखेंगे इस तरीके से यहाँ पर GDP ले लीजे GDP यानि की income यहाँ पर आप ले लीजे AD, aggregate demand या AE ले लीजे and AS ले लीजे यहाँ पर AS लिखा नहीं जाता है वैसे जाधा तर Y axis, X axis, origin आप students सबसे पहले आप जो है यहाँ पर बना लीजे aggregate supply 45 degree line से shoot करते वे निकलेगी aggregate supply, C is equal to S और Y, यह मतलब होता है इसका फिर आप बचना लीजे aggregate demand यह aggregate demand आगया AD is equal to C plus I यह यहाँ पर aggregate demand आगया, तो student जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो intersection point आया है E और इसके corresponding income आईए O Y तो O Y level of income is equilibrium income यह equilibrium level of income होगा और E जो है वो equilibrium होगा हमारा जहाँ पर equilibrium equilibrium होगा जहाँ पर AD और AS यहाँ पर इस point पर जैसा कि आप देख रहे हैं कि दोनों intersect कर रहे हैं एक दूसरे को तो AD और AS यह दोनों एक दूसरे के बराबर हैं तो हम यहाँ पर determination of equilibrium level of income can be understood with the help of this diagram कि एक तरफ AD ले लिया है एक तरफ हमने AS ले लिया है point of intersection है तो यहाँ पर क्या show कर रहा है है यहाँ पर show कर रहा है कि AD curve की बात करूँ तो AD curve एक desired level of expenditure बता रहा है for the goods and services desired level planned बता रहा है students ध्यान रखियेगा it's showing planned level of expenditure by the household and firms on the final goods and services whereas AS AS आपको बता रहा है that how many suppliers would like to supply the final goods and services intend करते हैं जतना supply करने के लिए intended है planned supply आप यहाँ पर कह सकते हैं यहाँ पर equilibrium point है क्यों है क्यों है यहाँ पर desired spending on consumption on consumption consumption यानि कि by household and investment by the firm sector is equal to aggregate supply aggregate supply के जो है यहाँ पर बराबर है यानि कि total output supply कह लिजी aggregate supply total output कह लिजी उसके बराबर है इसके बाद बात करें OY जो है वो हमारे equilibrium level है output का corresponding to point E यह OY level आ गया यहाँ पर तो OY level हमारे equilibrium level है income का और जी जो equilibrium है यहाँ पर equilibrium strike करता है अगर आप table के according देखें तो table आपके आगे भी काम आएगी कि यहाँ पर आप total कर दीजी AD निकाला जाता है C plus I तो C 260 plus S 300 AS जो है AS जो है यहाँ पर है इसके equal यह आप चाहें तो C और S का equal होता है तो यहाँ पर 260 plus 40 तो आप देख रहे हैं कि दोनों का जो यहाँ पर दोनों को मैंने अलग-लग represent किया कि AD और AS भी बराबर है और S और I यह दोनों भी यहाँ पर बराबर हैं इस तरीके से आप equilibrium को find out कर सकते हैं students it is a situation of effective demand आपको exams में पूछा जाता है कि effective demand किसे कहते हैं तो students effective demand refers to that level of aggregate demand जहाँ पर यह जो point है यहाँ पर और सबक्राटा है इसको बोलते हैं effective demand क्यों हुआ जाता है effective demand बोला जाता है क्योंकि यहां पर AD और AS आपस में बराबर होते हैं because it is equal to AS AS X के equal होता है यहां पर अभे पूछ ने कि सर क्या ऐसा हो सकता है कि equilibrium जो है lower level पर हो इससे मतलब नेचे वाले लेवल पर हो यह सारी चीज़े हम discuss करेंगे अब है लेकिन इसमें थोड़ा सा time है Keynes कहते हैं यहां पर classical economist के अगर मैं बात करूँ तो वो सिर्फ एक ही चीज़ बताते हैं कि equilibrium यहीं पर हो सकता है लेकिन Keynesian approach के according equilibrium इससे पहले भी हो सकता है इसके बाद भी हो सकता है और यह situation होती है deflationary demand और inflationary demand यानि कि excess demand और deficient demand तो यह दो चीज़ें यहां पर आती है next chapter में पूरा का पूरा explanation उसी के ऊपर है I will explain that particular thing at that time तो आप क्या answer जो है सिर्फ मैं अभी इतना ही देना चाहूंगा कि जी हां ऐसा possible है ऐसा possible है ऐसा हो सकता है रिश्यो पूछ रहा है आई कैसे निकाला रिश्यो कोई problem नहीं है आई हम आई जो है constant रहेगा आप चाहें तो यहां पर आई 40 है मतलब मुझे चाहिए था कि 300 पे equilibrium हो तो 300 के equal आने के लिए c में कितना जोड़ू 40 तो 40 जोड़ना पड़ेगा तो यहां प तो आई कितना रखूं कि वो income के बराबर आ जाए तो difference जो है दोनों का 40 है अगर आप यहां चाहते हैं तो 40 आएगा अगर आप equilibrium यहां चाहते हैं तो 80 लेना पड़ेगा आपको हर level पर तो इस तरीके से आप जो है बाकि सारे चीज़ें find out कर सकते हैं सारे चीज़ें निकाल सकते हैं तो मेरे ख्याल से आपको यह पता लग गया है कि आई जो है किस तरीके से find out किया जाता है I don't think so there is a problem तो यहां तक अगर आपको clear है I think सब कर जो है मुझे yes sir already advance में आ रहा है and I need that particular thing students लेकिन लेकिन यहां पर एक बात आती है क्या ऐसा हो सकता है कि AD जादा हो कभी कभी ASA या AD कम हो क्या AD जादा हो जैसा कि हमने जो है market equilibrium जब हमने पढ़ा था micro economics में तब भी ऐसे situations हमने study की थी students and आज भी हम लोग study करेंगे और मैं आपको बता दू कि यह question CBSE 2019 2019 में यह question आ चुका है मैं आपको यहां पर बताना चाहू का ऐसा हो सकता है कि AD जो है वो जादा है ASA ऐसा हो सकता है AD जो है कम है ASA यहां पर मैं बता भी चुका हूं कि आप देख रहे हैं टेबल में टेबल बना दिये मैंने उपर रिमाल्स देख रहे हैं AD जादा है पहले उपर लेवल की बात करें AD is more than S नीचे देखें AD less than AS और य यह situation भी economy में prevail हो सकती है जहां पर आपका जो है इसको बोलते हैं excess demand यह excess demand की situation कहलाती है और इसको बोलते है deficient demand और यहां पर जो hero of story होता है hero of the movie जो होता है वो aggregate demand पूरा limelight AD पर ही आता है क्योंकि short run में Keynes की according supply जो है उसको perfectly elastic माना गया है तो AD is the hero of the entire movie entire chapter in the short run only सिर्फ short run में तो AD ही variable है जो income को determine करता है जिसकी help से income determine हो सकती है अब बात कर लेते हैं students ऐसे situation में क्या होगा जब पहली situation तो यह आ गई है हमारे पास पहली situation यह है यह CBSC board के exam में पूछा जा चुका है और दूसरी situation यह है और यह भी CBSC board exam में पूछा जा चुका है students काफी बार एक बार नहीं काफी बार और ऐसी ही situation आएंगी जब हम S और I की help से जो है equilibrium को determine करेंगे तो I think better रहेगा कि यही सारे चीज़ें करते हुए table मैं यहीं पे रहने देता हूँ अभी क्योंकि table हमारे जो है आगे भी काम आएगी जब हम S और I से equilibrium को determine करेंगे मैं आपको बता देना चाहता हूँ I just want to give you some glimpse कि I की बात करूं तो I कुछ ऐसा बनता है तो छोटा बना रहा हूँ मैं just to make you understand S जो है वो ऐसा बनता है और जब आप equilibrium की बात करते हैं तो equilibrium के अंदर यह आपका आगया I और यहां से आपका आएगा S और यह जो point होता है इसके बोलते हैं I यानि कि equilibrium आप देख रहे हैं कि जहां 300-300 बराबर था यानि कि AD और AS बराबर था वहीं पर ही S और I भी बराबर हैं तो आप यहां पर देख सकते हैं कि S और I में कुछ इस तरीके से वही GDP इस पूरे chapter में GDP को यहीं लिया जाता है यह X-axis पर Y-axis पर ले लेंगे saving or investment origin और I think it's done इस तरीके से आप equilibrium find out कर सकते हैं O Y level of income is your equilibrium level यह S और I की help से है you can do that particular thing students अगर आपको पता है कि saving curve किस तरीके का होता है अगर आपको पता है investment किस तरीके का होता है basically क्या slope होता है तो AD और AS का मैंने आपको बता दिया है यहां पर इस तरीके से आप दुबारा भी बता दुआ जो है आप कर सकते हैं अच्छे यहां पर भी deviation हो सकता है ऐसा हो सकता है कि इस point से पहले आप देखेंगे तो I can be more than S I can be more than S before this point E और इस point के बाद I is sorry S is more than I S जादा है S जादा है इसके बाद और I जादा है इस point से पहले तो before E there is a problem there is a condition of this particular thing और यहां पर उसके बाद ऐसी condition है table यहां पर भी same रहेगी assumption इस case में भी same रहेगी assumptions are not going to change छोटा सा मैंने आपको example दे दिया है tips और जिन बच्चों ने जस्ट अभी join किया है assumption वगरह कि आपको यह जो toolkit है यह थोड़ी अच्छे लगी तो अपने like वगरह से हमें दिखा दीजिए कि हाँ भी आपको यह tips बहुत अच्छे लगते हैं तो दो situation हो सकती है students मैंने बताया deviation की अगर मैं बात करूं तो there could be two situations इसको भी इसको रहने देते हैं चलिए अभी पहली situation हो सकती when ad is more than as यहाँ पर हमारे पास अब है कहते हैं sir at point e we can say that x aren't saving x हाँ बिलकुल यही चीज़ होती है बिलकुल gerund कहते है diagram gerund मुझे यह बताइए कि आपको कौनसे वाला diagram समझ में नहीं आया s और i वाला समझाना है या ad और as वाला समझाना है आप मुझे यह ज़रूर बताए अगर आप यह समझाने की बात कह रहे हैं तो you can see that let me this is x-axis this is x-axis यह m है जो negative से start होता है आपको पता है saving negative से start होती है फिर rise होती income के साथ positive income के साथ positive relationship होता है यानि कि जैसे-जैसे income बढ़ती है saving भी बढ़ती है i stands for investment which is autonomous investment जो assumption का पार्ट है मैं आपको बता चुका हूं तो इन दोनों को club कर देते हैं mix कर देते हैं एक साथ बनाते हैं तो इस तरीके का diagram हमारे सामने आता है even even अगर आप मुझसे यह diagram पूछें तो एक और चीज में आप सब लोगों के लिए बनाऊंगा जस्ट इसके बाद फिर हम next topic पर जाएंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यह आई हो गया बिटा और उसी diagram में हमने s को बना लिया तो जहां पर s और i एक दूसरे के बराबर होते हैं that is the point of equilibrium that is what we call point of equilibrium of an economy so o y level of income is the level of equilibrium level of income here और यहां पर e से पहले e से पहले अगर आप देखते हैं तो आप देख रहे हैं कि i जादा है और s कम है s उसके नीचे है तो e के point से पहले i is more than s और e point के बाद आप देख रहे है s उपर है i नीचे है तो s is more than i यह दो चीज़े मैंने बताई आपको तो before point e i is more than s, after point e e for equilibrium s is more than i अगर आपको समझ में आ गया clear हो चुका है तो आप मुझे yes sir लिखकर जरूर बताएं so that मुझे पता लगे कि आपको समझ में आ गया students एक और चीज़, difference कुछ भी नहीं है यहां पर, आप चाहिए किसी भी case, किसी भी approach से करें देखिए diagram बहुत rare diagram है, बहुत कम books में आपको मिलेगा, even graduation वगेरा की books में तो आपको भर-बर के मिलेंगे diagrams लेकिन just a concept clarity के लिए मैंने diagram बनाया है, यहां पर यह equilibrium आ गया है यह जो आपका equilibrium आया है, उपर वाला, point A, यह आया है AD, AS approach से, AD और AS की approach से आया है यह labeling नहीं किये मैंने, क्योंकि concepts, जो है concept पर ध्यान दीजिए आप कि क्या समझाना चाहरा हूँ, यहां पर यह लिया, यह origin आगे students, Jaren आपके लिए, कि यहां पर जो है, आप थोड़ा ध्यान दे पाएं, यह x-axis है, मैंने अलग मारकर यहां पर use कर लिया है और आप यहां पर देखेंगे, कि यहां से हमारा यह आगया saving curve, यह हमारा saving curve आ गया है और यहां पर जिस point पर यह जो line हमने draw किये, एक vertical line हमने draw किये, यहां से बिलकुल एक straight line लेगे, मैंने यहां पर लगा दिया I, आप इसको I bar भी लिख सकते हैं, क्योंकि यह autonomous investment है तो you can see students, कि जहां equilibrium, जो level of income, OY level, जो यह diagram दिखाता है, same to same, वही level of income, जो है आपका यह वाला diagram भी, यानि कि B diagram भी दिखाता है, जिसमें आपने S is equal to I approach को consider किया है Students, students, यहां तक अगर आपको बात समझ में आ गई है, यह dual diagram मैंने बनाया है एक के उपर, एक के नीचे दूसरा, अगर आपको यह समझ में आया है, जल्दी से comment box में yes sir कीजिए सारे के सारे बचे, जितने भी 43 students अभी इस वीडियो को देख रहे हैं, humble request है आप लोगों से, समझ में आया, बताएं जरूर so that हम लोग आगे बढ़ पाएं, तो जितने भी बच्चे देख रहे हैं, बताएं जरूर कि भी आपको अगर यह चीज समझ में आ गई है, तो हम इससे आगे बढ़ सकते हैं काफी students का reply यहां पर आ रहा है, आ चुका है, तो चली इसके बात-बात करते हैं वन AD is more than AS, अगर हम इसके बात-बात करें यह भी हम हम हटा रहेतें, equilibrium की दो approaches होती हैं, पहली AD, दूसरी AS, पहली AD, दूसरी AS, AD में S, S equilibrium बनेगा, S और I में ऐसा equilibrium बनेगा, I hope that is absolutely clear to all the students, अब समझने वाली बात ये है students, आपको फिर भी अगर कोई problem हो students, वीडियो के बाद में भी वीडियो थोड़ा processing में time लगता है, वीडियो प्रोसेस होने में, तो आप comment box में comment करके मुझसे पूछ सकते हैं, अगर बाद में भ AD is more than AS, जब AD जो है, मैं बात कर रहा हूँ, deviation की, अब तक हमने बात की, कि AD और AS जहां पर बराबर होते हैं, वो basically हमारा equilibrium होता है, दो situation हो सकते हैं, इसके बाद deviation की, कि जब deviation आता है, deviation यारे कि जब AD और AS जो है, बराबर नहीं होते, तो कब नहीं होते हैं, जब AD ज़ादा हो होता है, AS से, आप AS का नाम कभी भी नहीं लेंगे, पहले आप AD से ही start करेंगे, मैं आपको पहले बता चुका हूँ, that the hero of the story is aggregate demand, क्योंकि Keynes ने AS को perfectly elastic माना है, जो है, Keynes ने इसको perfectly elastic माना है, तो यहाँ पर अगर ऐसे situation होती है, तो in an economy, if aggregate demand is more than AS, तो इसको हम बोलते हैं, इस तरीके से लिख सकते हैं हम इसे, AD is more than AS, और यह represent कर रहा है, excess demand को, मतलब demand जादा हो रही है, जैसे कि अभे ने भी question पूछा था, so AD is more than AS, students क्या होगा, इसका मतलब क्या है, सबसे पहले, इसका मतलब यह है, कि basically यहाँ पर जो planned spending है, basically, जो planned spending है, is more than planned output, इसको हम बोलते हैं, अगरे के demand की planned spending, जो है, planned expenditure आप कह सकते हैं, spending कह सकते हैं, it means that planned expenditure is more than, is more than planned output, output क्या है, आउटपुट है AS, और यह क्या है, यह है AD, तो मतलब, अब planned expenditure कौन करते हैं, भी planned expenditure करते हैं, या तो firms करती हैं, या इससे पहले household, HH, household और firm दोनों मिलके final goods and services की demand करती हैं, तो यहाँ पर इनकी जो demand है, वो output से ज़ादा है, planned output, हम बार-बार planned की बात करते हैं, तो इससे ज़ादा है, इसका मतलब यह है, कि firm और household ज़ादा goods demand कर र यानि कि firm कम produce कर रहे हैं, अब यहाँ पर क्या होगा, कि जो stock इनके पास है, inventory जो है, planned inventory, यह थोड़ा सा complicated हो सकता है, जो doubt है, आप पूछ लीजिए, output यानि कि inventory, जो हमारे पास stock पढ़ रहा है, तो planned inventory will fall below the desired level, will fall below the desired level, below the desired level, desired level से कम हो जाएगी, क्योंकि क्या हुआ, क्योंकि demand जो है, ज्यादा है, supply कम है, तो inventory आपकी कम पढ़ जाएगी desired level से, अब यहाँ पर क्या होगा, to bring the desired, to bring the desired inventory back to the equilibrium, to bring the desired level of inventory, back to the equilibrium point, back to the equilibrium point, या equilibrium, equilibrium पर लाने के लिए, जो है desired inventory को, the firm will increase the employment, the firms will resort to increase, अब employment increase मतलब आपको मैंने बताया, कि employment कह लीजिए, income कह लीजिए, production कह लीजिए, सारी चीज़ें एक ही होती हैं, तो basically employment को बढ़ा दिया जाएगा, अब employment को बढ़ाया जाएगा, तो basically क्या होगा, यहाँ पर output भी बढ़ेगा, and output, output भी बढ़ेगा, और जब output बढ़ेगा, तो output को तब तक बढ़ाया जाएगा, जब तक कि यह दोनों आपस में बराबर नहीं हो जाते, until the economy is back, until the economy is back, किस लेवल पर, until the economy is back at output level of OY, output level of OY, तब तक बढ़ाया जाएगा, जब तक full employment, OY लेवल तक नहीं आता, यानि कि यहाँ पर AD और AS further बराबर नहीं हो जाते, तब तक यह बढ़ाया जाएगा, जहाँ तक AD और AS बराबर नहीं हो जाते, students ध्यान दीजिए, कि starting में condition कुछ और थी, starting में condition थी, when AD is more than AS, यह था, अब यहाँ पर जो suppliers हैं, उनके पास inventory, planned inventory जो है, उसका stock जो है, कम हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो stock को बढ़ाने के लिए, वो क्या करेंगे, desired level of stock को बढ़ाने के लिए, equilibrium को बढ़ाया, मतलब, sorry, equilibrium नहीं, firms will resort to increase the employment, employment and output, output और employment जब बढ़ेंगे, तो तब तक बढ़ता रहेगा, जब तक AD और AS दोनों आपस में equal नहीं हो जाते, तो अगर यहाँ तक किसी को कुई कुछ पूछना है, अराम से type कीजिए, बताइए, कि आपकी क्या problem है, क्या चीज़ आपको समझ में नहीं आया, नहीं आई, इसके अलावा, इसको काफी लोग profit से भी relate करके बताते हैं, कि alternative approach है, आपको notes जो है, मैं already share कर चुका हूँ, तो notes में आपको इस तरीके की चीज़ें मिलेंगी, कि हम profit से relate करके भी इसको समझा सकते हैं, कि जब AD जादा है, और AS कम है, तो AS कम है, मतलब producer profit जादा कमा सकते हैं, लेकिन उनको profit कम हो रहा है, तो profit shrink हो रहा है, तो profit shrink हो रहा ह तो वापस AD और AS दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे, students एक और चीज़ है यहाँ पर, क्या है, कि यह deviation का सिर्फ पहला question है, यह question मैं आपको बता देता हूँ, यह question CBSE 19 जो मुझे अब तक याद है, CBSE 2019 में यह question 3 marks का, पूछा जा चुका है, एक question AD और AS का था, और एक question S औ और I का था, मैं आपको बता दू, यहाँ पर AD अगर जादा है, AS से तो यह situation है कि I is more than S, इन में जादा फरक कुछ नहीं होता है, students बद थोड़ा सा आपको language change करना पड़ता है, and all the things will be similar, और यहाँ पर जो है, I जो है कम होता है, AS से, तो यहाँ पर जो है, यह दो situations ली जाते दोनों एक दूसरे को represent करते हैं, synonym है एक दूसरे के, अगर आप इनको relate करके समझ सकते हैं, काफि सारे बच्चे relate नहीं कर पाते हैं, वो समझ नहीं पाते कि AD जादा है, तो S जादा होगा या I जादा होगा, तो students मैं आपको फिर से एक pro tip देना चाहता हूँ, AD का मतलब होत से जो है, aggregate supply का पार्ट होती है, तो अगर I is more than S है, तो मतलब समझ जाएए कि aggregate demand is more than aggregate supply, और I is less than S है, तो आप समझ जाएए कि it is a case where aggregate demand is less than aggregate supply, students यह तो रहा first situation, first case कि उसमें क्या करते हैं, screenshot लेना है, screenshot ले लीजे, notes मैं आपको पहले से दे चुका हूँ, explain कर चुका हूँ, सार अभी जो है, हम इसका opposite case लेंगे, और क्योंकि काफे सारे चीज़ें आप यहाँ पर समझ चुके हैं, तो बहुत जादा explanation मैं यहाँ पर second case में नहीं दूँगा, मैं सिर्फ लिखूँगा, when AD is less than, less than aggregate supply, अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर basically reverse situation है, यहाँ पर जो प्लाइंड let me change the marker, इस condition में क्या है, students यहाँ पर जो है, वो planned expenditure जो है, वो कम है, यानि कि household और firms करती है, मैं आपको पहले ही बताया है, यहाँ पर, तो planned expenditure is less than planned output, यानि कि अब planned output, supplier के पास, suppliers ने जो है, sellers ने जो है, वो produce तो कर लिया, लेकिन उसके according, उतनी demand नहीं हो रही, तो demand is less than planned output, यानि कि supply जो है, aggregate supply ज़्यादा है, aggregate demand कम है, इस से क्या होगा, students, planned inventory will rise above the desired level, तो यहाँ पर लिखेंगे, planned inventory तो यहाँ पर इट विल राइज, मतलब जो stock वो रख रहे हैं, जतना उन्होंने सोचा कि बिकेगा, उतना बिका नहीं, लोगोंने खर्च ने किया, उतना, household ने खर्च ने किया, उतना, form sector ने खर्च ने किया, उतना, तो अब उनका जो inventory का level है, वो बढ़ जाएगा, अब बढ़ जाएगा, तो जैसे यहाँ पर employment को, हमने employment और output को increase किया था, अब यहाँ पर next time के लिए, हम लोग जो हैं, employment और output को कम कर लेंगे, employment और output को कम कर लेंगे, employment and output will decrease, they will resort to that particular thing, जो firms हैं, अब वो कम करेंगी, कम output, कम employment करेंगी, कम output produce करेंगी, ताकि जो extra, excess stock with them, वो यूजब फो सके, खतम हो सके, so to bring the desired level of inventory back to the equilibrium point, the firms will resort to increase, decrease कर देंगे यहाँ पर, will decrease, decrease the employment and output और यह तब तक decrease करेंगे, जब तक कि A, S और A, D, A, D और A, S आपस में बराबर नहीं हो जाते, तब तक यह process चलता रहेगा, students, यहाँ तक, अगर आपको कोई problem है, आप मुझे बदा जकते हैं, comment box में, और अगर problem नहीं है, तो सब बच्चों से request है, कि yes sir, comment box में लिखकर ज़रूर भीर जिये, so that हम लोग आगे move कर पाएं, यहाँ तक मैं आपको सारे चीज़े करवा चुका हूँ, कोई problem यहाँ पर नहीं है, S और I की बात कर लेते हैं, यहाँ पर मैं आपको saving और investment approach अल्रेडी बता चुका हूँ, कि saving और investment approach में basically क्या होता है, क्या नहीं होता है, जो diagram मैंने बोला था कि बहुत rare diagram है, वो आपकी book में भी आजकल दे दिया गया है, include कर लिया गया है, जिसमें एक तरफ AD और AS का equilibrium दिखाया गया है, तो दूसरी तरफ जो है, वो S और I का equilibrium दिखाया गया है, अब यहां पर एक और चीज़ आपको समझने जरूरी है, कि यह जो equilibrium हम बोल रहे हैं, बार-बार यह increase हो रहा है, decrease हो रहा है, deviation AD कम है, जादा है, इसमें तीन situation हो सकते हैं, कि यह equilibrium पर full employment पर हो भी सकता है, और नहीं भी हो सकता, इसके बारे में हम और भी काफी study करेंगे, आगे हम यह सारी चीज़ें आपको बताएंगे, definitely we'll discuss all these points in our next class, कि क्या-क्या equilibrium level हो सकते हैं, full employment हो सकता है, under employment हो सकता है, more than full employment भी हो सकता है, तो ADAS हमारा complete हो गया है, S और I का diagram मैंने आपको बता दिया था, लेकिन फिर भी अगर आप diagram दुबारा से पूछना चाहें, बनवाना चाहें, तो मैं आप लोगों के लिए दुबारा से diagram बना सकता हूँ, I don't have any problem students, कोई problem नहीं है, कोई issue नहीं है, हम आपके लिए दुबारा से diagram बना सकते हैं, अगर बनाने की ज़रुत है, yes और no, सबसे, yes sir या no sir, make the diagram, or don't make the diagram, बता दीजिए, लिख दीजिए, so that हम दुबारा से वो चीज़ कर पाएं, क्योंकि आपको समझ में आना चाहिए, यह सारे चीज़ें आपके लिए हो रही है, तो अगर आपको समझ में नहीं आया, तो फिर यह किसी use का नहीं है, यह सारे चीज़ें useless हैं, अगर आपको समझ में नहीं आया, तो आप please मुझे बताएए, कि diagram बनाना है, या नहीं बनाना, so explain the diagram once again, okay हमारे पास वंदित जो हैं बता रहे हैं, चलिए भई, diagram बना देते हैं, फिर इस बात पर हम कोई बात नहीं, यह लिजिए, x-axis यह आगया y-axis, आप चाहें तो सबसे पहले i बना लिजिए यहां पर वंदित, आप चाहें तो सबसे पहले S बना लिजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, origin है यह, MR जो भी पॉइंट नाम देना है, investment saving इधर आ जाएगा, GDP यहां पर आ जाएगा, income यहां पर आ जाएगी, आपके लिए मेरे मेरे पास एक question है, आप सब के लिए, यहां पर यह जो है, इस T point को क्या कहते हैं, यह इसमें नहीं है, मैं आप से पूछाओ, इस T point को क्या कहते हैं, comment box में मुझे जरूर बताएं, कि इस T point के लिए एक special नाम होता है, हमारे लिए, हमारे पास, जो तीन words का होता है, तो आप मुझे बताएं, उसको क्या बोला जाता है, तो this is point of equilibrium, जहां पर S और I, यह S और I approach से मैंने बताया, कि आप यहां पर भी देख सकते हैं, कि 40-40 है, दोनों equal हैं, और O Y level of income, जो है, यहां पर आ जाता है, अगर आप बात करें, before E, before point E, आप point E से पहले देखेंगे, तो आप सब देख सकते हैं, students की I का level उपर है, और S जो है नीचे है, तो हम कहेंगे यहां पर कि I is more than S, जो मैंने पहले भी आपको बताया, और point E के बाद अगर आप देखेंगे, तो S आप देखेंगे यह उपर है, S is more than I, सिच्वेशन हम यहां पर डिसक्स करेंगे, कि how to get equilibrium, कि equilibrium कैसे हम already discuss कर चुके हैं, कि how to get equilibrium when AD is more than AS, और AS more than AD, sorry, AD is more than AS, AD is less than AS, यह दो सिच्वेशन हम पहले से डिसक्स कर चुके हैं, S और I की बात करेंगे, कि यहां पर क्या होता हैं, so students if we talk about these two situations, that when saving is more than investment, यहां पर कोई सिर्फ डाइग्राम बनाया है, मैंने कुछ और यहां पर मैंने कुछ नहीं बताया है, break-even point बोलते हैं, बहुत बढ़िया, और अगर आप break-even तो break-even बोलते हैं, इसके साथ मुझे फिर एक और चीज़ बताईए, कि यहां पर अगर यह T point है, जो मैंने erase कर दिया, related नहीं है, इस स्टुइंट्स दे में बार बार बता रहा हूँ, यहां पर आप मुझे बताईए कि APS की value क्या होगे, चलिए, तब तक मैं बात करता हूँ, आपको बताने T point है, इस पॉइंट पर APS की value क्या होगे, APS और APC, दो question मैंने और दे दिया, बताईए, और तब तक मैं situation 1, जो है, यहां पर लिख देता हूँ, when saving is more than investment, saving is more than investment, कि जब saving जो है, आपके ज़ाधा होती है, investment से तो उस point पर आप क्या करेंगे, आप जो है, यहां पर, यह वो case है, यह दूसरा case है, it is a situation after point E in the diagram, after point E in the diagram, diagram में S is more than I, यह वाला, इस point के बाद, यहां पर तो इस case में क्या करेंगे students, क्या हो सकता है, so यहां पर if planned savings are more than planned investment, यानि कि, यहां पर जो planned savings है, वो ज़्यादा है, investment से, यानि कि planned, इन्वेस लिख रहा हूँ है, and PIPI, यानि कि planned investment, planned savings more than PIPI से ज़्यादा है, तो यहां पर इसका मतलब यह है, कि savings ज़्यादा हो रही है, investment, देखिए फिर से समझी इसको, I जो है, वो कम है, S ज़्यादा है, तो I relate करता है AD से, और S relate करता है AS से, तो basically यहां पर जो है, expenditure जो हो रहा है, वो कम हो रहा है, as per the desired level, जितना उन्होंने, जितना firm sector ने, suppliers ने expect किया था, उससे कम हो रहा है, तो यहां पर क्या करेंगे, कि यहां पर basically, जो household and firms, firms are spending less, या फिर आप कह सकते हैं, are not consuming, are not consuming, consume नहीं कर रहे हैं, as per the expectations, as per the expectations of, expectations of the firms, जो firms ने expect किया था, उसके according जो है, यहां पर household जो है, household जो है, यहां पर उसके according जो है, spend नहीं कर रहा, as a result, inventory जो है, inventory फिर से, inventory will rise, inventory will rise, from its desired level, desired level, जब बिकेंगे नहीं, तो inventory जो है, बढ़ जाएगी, जादा हो जाएगी, stockpiling हो जाएगी, और इसको to clear, to clear the unwanted stock, यह जो unwanted stock, हमारे पास आगया है, unwanted stock, क्या करेंगे फिर्म्स, to clear the unwanted stock, the firms will resort to decrease in employment, reduce the production, the firms will resort to decrease the production, production को decrease कर देंगी, production को decrease करेंगी, तो उससे क्या होगा, income भी decrease हो जाएगी, production decrease हो जाएगा, employment कम हो जाएगी, income कम हो जाएगी, और यह production तब तक कम होता रहेगा, till plant savings will not become, और आप कहा सकते हैं, थोड़ा सा यह state, plant savings will become equal to, will become equal to planned investment, यह process तब तक चलेगा, जब तक plant savings, plant investment के बराबर नहीं हो जाती, APS कह रहे हैं, 1 होगा, APS 1 नहीं होगा, बिटा यहाँ पर APS जो होगा, यहाँ पर क्योंकि 0 है, तो APS will be 0, और APC will be 1, तो जिन बच्चों ने भी answer दिया है, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, कि यह situations है, और when saving is more than वाला case, अगर आपको समझ में आया है, तो students कहीं पर कुछ problem है, पूछना चाहते हैं, पूछ लिए आपके सामने सारे चीज़ें लिखी हुई है, कि यहाँ पर basically, यहाँ पर हम firms को हटा लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर firms नहीं आएंगी, यहाँ पर सिर्फ household आएगा, firms को क्योंकि investment के लिए responsible हैं, यहाँ पर, तो यहाँ पर अगर आपको समझ में आया, एक दो बच्चे ही यहाँ यह सर लिख रहे हैं, जी हाँ, अब खुलकर यह सर आने शुरू हो गए हैं, that's a very great thing, students, बाकी बच्चों से भी request है, कि सारे के सारे बच्चे जल्दी से, यह सर लिखे और भीज दीजिए, और बताईए, कि कहीं पर कोई doubt है, जो मैं clarify कर पाऊं, आप मुझसे पूछ सकते हैं, इसके opposite case आता है students इसके बाद, इसके opposite case में क्या होगा? इसके opposite case की बात करें, तो यहाँ पर हमारे पास, यह last case है students, उसके बाद हम multiplier करेंगे, next class में, तो यहाँ पर basically क्या होगा, कि इसका दूसरा case है, when savings are less than, investment savings कम है, यानि कि यहाँ पर basically जैसे मैंने आपको बताया है, यह वाला point, after point A का case है, तो यहाँ पर savings are less, saving कम है, यानि कि I is more than S, यानि कि demand, aggregate demand जादा है, supply कम है, यह वो point होता है, जो before point E आता है, यह वो situation है, जो point E से पहले की होती है, इस से पहले, S is less than I, I जादा है, aggregate demand जादा है, और supply कम है, मतलब यहाँ पर यह होगा, कि जो household expenditure है, household is consuming, household is consuming more, more than what is expected, than what is expected by firms, what is expected by firms, क्या होगा, desired level of inventory, desired level of inventory, क्या होगी students, जब demand जादा हो रही है, तो desired level of inventory, जो है, आपकी fall हो जाएगी, गिर जाएगी, desired level of inventory कम हो जाएगी, क्योंकि household consume जादा कर रहा है, तो desired level of inventory कम होगा, तो क्या होगा, यहाँ पर जो है, इस situation से, इस shortage से, combat करने के लिए, यहाँ आप कह सकते हैं, to bring the desired inventory, to, bring the desired inventory, back, to its level, firms will resort to, firms will resort to rise in production, production को बढ़ा देंगी, क्योंकि भई demand जादा हो रही है, production यानि कि income बढ़ेगी, employment बढ़ेगी, और जब income बढ़ेगी, आप बात है saving भी बढ़ेगी, तो basically यहाँ पर क्या होगा, कि rise in production, and this process will keep on taking place, आप लेख सकते हैं, till, as becomes equal to, यानि कि planned savings, और planned investment, जब एक दूसरे के बराबर, हो जाएंगी, तो उसको हम जो है, यहाँ पर, इस situation को बोलेंगे, saving is less than investment, fine, savings are less than investment, जो भी आप बोलना चाहें, दोनों ही situation सेम है, कोई problem नहीं है, आस्ता में ता, उसमें भी, आपको यहाँ तक कोई problem है, तो मुझे जरूर बताएं students, कोई point अगर आपने clear करना है, तो वो भी बताएं, कोई issue अगर आपको आज की class में आया है, इंपॉर्टेंट है, fine, इस तरीके की चीज़े, काफी बार exams में पूछी जा चुकी है, बार-बार पूछी जाती है, कि क्या होगा, increase या decrease का क्या फरक पड़ेगा, 2009, 2015, 2017, 2006, अलग-अलग सालों में इस concept को पूछा जा चुका है, 2014, All India Compartment में आ चुका है, यह question, यह question जो है, aggregate demand की बात करूँ, तो 2016 में आ चुका है, इसी question की बात करूँ, 2011 में आ चुका है, तो बहुत बार यह question repeat हो चुका है, अच्छे से कीजिए, सही तरीके से कीजिए, और यहाँ पर आज की class हम खतम करते हैं, multiplier पर एक वीडियो में already जो है, upload कर चुका हूँ, आज उसे public करने वाला हूँ, तो आप multiplier का concept advance में समझ सकते हैं, अगर समझना चाहें, इसी तरीके से पढ़ते रहे हैं, इस students काफी अच्छा लगता है, जब आप लोगों के लिए बनाए गए वीडियो को, आप लोग इतने प्यार से देखते हैं, अच्छा लगा, समझ में आया, जिन बच्चों ने like कर दिया है, बहुत अच्छी बात है, like नहीं किया है, तो कर दीजिए, मिलते हैं किसी और class में, till then, keep learning, keep studying and keep watching you know what. Thank you all of you. See you in my next video.